स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश में कम या हल्के Corona Virus संक्रमित लोगों के लिए home isolation में रहने की सलाह दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अगर COVID 19 के लक्षण या पूर्व लक्षण किसी व्यक्ति में देखने को मिलते हैं और उसके घर पर आइसोलेशन की सुविधा है तो वो home isolation में रह सकता है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, लेकिन इसके लिए कुछ अहम कदम उठाने की जरूरत है, इसलिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने इससे जुड़े हुए सभी जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने home isolation को लेकर जो दिशा निर्देश जारी किए हैं वो इस प्रकार से हैं। home isolation में कब जाएं? Corona संक्रमण के हल्के लक्षण या पूर्व लक्षणों की अवस्था हो, चिकित्सा अधिकारी ने home isolation की सलाह दी हो। home isolation को लेकर जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं उनमें मरीज को home isolation के दौरान नियमित रूप से अपने स्वास्थ्य की जानकारी जिला निगरानी अधिकारी को देनी होगी ताकि मरीज का रिकॉर्ड रखा जा सके। मरीज की देखभाल कर रहे और उसके संपर्क में आए लोगों को चिकित्सक की सलाह पर निवारक दवा लेनी होगी। मरीज की देखभाल के लिए हर समय कोई मौजूद रहे। देखभाल करने वाला व्यक्ति लगातार चिकित्सक के संपर्क में रहे। आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने और इसे हर वक्त सक्रिय रखने की सलाह।
home isolation की जो गाइडलाइंस हैं इसमें कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, जैसे कि पेशेंट को सेल्फ आइसोलेशन पर एक अंडरटेकिंग को भरना होगा। मेडिकल ऑफिसर द्वारा व्यक्ति को क्लिनिकली या तो वेरी माइल्ड केस या प्री सिम्टोमेटिक केस डायग्नोस करना होगा। उन्हें मोबाइल पर आरोग्य सेतु एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हुए उसको निरंतर उपयोग करना होगा। उनके पास सेल्फ आइसोलेशन के लिए और उनके फैमिली कॉन्टैक्ट्स को प्रॉपर क्वारंटाइन करने के लिए रिक्वायर्ड फैसिलिटी होनी चाहिए। 24/7 बेसिस पर देखभाल करने के लिए उनके पास एक केयर गिवर अवेलेबल होना चाहिए और केयर गिवर और हॉस्पिटल के बीच में एक प्रॉपर कम्युनिकेशन लिंक स्टैब्लिश होना चाहिए। केयर गिवर और उनके जितने भी क्लोज कॉन्टैक्ट हैं उनको हाइड्रोक्सिल क्लोरोक्विन प्रोफाइलैक्सिस के रूप में लेना होगा। पेशेंट अपनी हेल्थ को मॉनिटर करने के लिए एग्री करें और डिस्ट्रिक्ट सर्वेलेंस ऑफिसर को अपने हेल्थ स्टेटस के बारे में रेगुलरली इन्फॉर्म करते रहें।
home isolation के दौरान मरीज क्या करे इसको लेकर बताया गया है। मरीज हर समय 3 परतों वाला मास्क पहने, हर 8 घंटे पर या मास्क गंदा होने पर इसे कीटाणु रहित करके नष्ट करें। मरीज घर के किसी एक ही कमरे में रहे, दूसरे सदस्यों के संपर्क में न आए। मरीज को दिन में कई बार साबुन और पानी से अच्छी तरह से हाथ धोना है। मरीज के इस्तेमाल में लाए गए सामानों को अलग रखें। कमरे की मेज, दरवाजे के हैंडल्स को सैनिटाइजर से नियमित रूप से साफ करें।
इसके साथ ही मरीज की देखभाल करने वाले व्यक्ति को लेकर भी कुछ खास निर्देश जारी किए गए हैं। मरीज के कमरे में जाते वक्त तीन परतों वाला मास्क पहनें। चेहरे, मुंह और नाक को छूने से बचें। मास्क का इस्तेमाल करने के बाद इसे नष्ट करें। मरीज को उसके कमरे में ही खाना दें। कमरे की साफ सफाई के वक्त मास्क और डिस्पोजेबल दस्तानों का इस्तेमाल करें। कमरे की सफाई के वक्त मास्क और डिस्पोजेबल दस्तानों का इस्तेमाल करें। परिवार के दूसरे सदस्यों की तापमान की नियमित रूप से जांच जरूरी है। बुखार, खांसी और सांस लेने में दिक्कत होने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह लें।